Welcome back दोस्तों, क्या हाल है आप सबका? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। तो भाई साहब, Fighter की डे वन की अपडेटेड Advance Booking Report आ चुकी है और ये जो मैं आपको रिपोर्ट देने वाला हूं ये अभी ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी रात के नौ बजे तक की है। आप सबको आइडिया भी है कि अभी ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी तो ऑलमोस्ट गया, यानी कि Fighter के पास सिर्फ और सिर्फ कल का दिन है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी। और अगर रात के मैं ये जो आठ से नौ घंटे हैं ये भी ऐड कर लूं तो ये बात हो सकती है कि वन एंड हाफ डे रहता है अभी Fighter के पास। वन एंड हाफ डे के बाद ये फिल्म थिएटर्स के अंदर लैंड करेगी। सो अभी भाई साहब one and half day before, one and half day का इस बनता तो नहीं है वैसे, रात को बारह बजे के बाद अगला दिन स्टार्ट हो जाता है, एक ही दिन में काउंट होता है, लेकिन मान लेते हैं मान लेते हैं one and half day before कितनी Advance Booking हुई है, कल सेम इसी टाइम तक कितनी पॉसिबल है, डे वन में ये कितनी ओपनिंग लेने वाली है। वो जो मैंने स्टार्ट में बोला था हंड्रेड करोड़, भाई क्या वो होने भी वाला है या मजाक ही है? तो क्या सारा सीन है मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो भाई सबसे पहले आपने वीडियो को लाइक करना है एंड चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि ऐसी अपडेटेड वीडियोस आपको मिलती रहे। तो हमेशा की तरह सबसे पहले हम Advance Booking देखेंगे, उसके बाद हम शोज की बात करेंगे। तो भाई सबसे पहले हिंदी टू डी वर्जन 1.55 करोड़, मतलब कि डेढ़ करोड़ प्लस जा चुका है। 1.55 करोड़ की Advance Booking, 58,500 टिकट से सोल्ड आउट, 214 214 रुपए की एवरेज टिकट प्राइस एंड 4,900 शोज। भाई साहब लगभग पांच सुबह तक 5,000 हो जाएंगे। 5,000 shows just Hindi 2D version से मिल रहे हैं। यानी कि मैंने बोला था ना स्टार्टिंग में ही, Fighter को शोज की कोई कमी नहीं होगी ना आगे भाई कोई बड़ी हिंदी फिल्म है ना इससे पीछे है। हाँ हनुमान चल रही है, लेकिन अगर Fighter बहुत अच्छी निकलती है तो हनुमान के शोज मिल जाएंगे Fighter को। hrithik roshan स्टार है भाई साहब, दीपिका है, Anil Kapoor है, Siddharth Anand है, भाई क्या करते हो। उसी के साथ भाई साहब डंकी चल रही है, कोई बात नहीं, एंड होने वाला है। यानी कि इस फिल्म को शोज के अकॉर्डिंगली किसी चीज की कोई टेंशन नहीं है। हिंदी थ्री डी वर्जन पे 2.50 करोड़ रुपए की Advance Booking, ढाई करोड़ की Advance Booking, लगभग 75,000 टिकट से सोल्ड आउट, 280 रुपए की एवरेज टिकट प्राइस एंड 5,200 शोज। यानी कि अगर मैं हिंदी थ्री डी एंड 2D के ही शोज काउंट करता हूं तो ये 10,000 प्लस हो चुके हैं। 10,000 प्लस मेरा भाई, क्या करते हो। वही बात आ गई कि शोज में कोई कमी नहीं है। और अगर ये फिल्म देखो, एक बात है, अगर इस फिल्म के रिव्यूज बहुत अच्छे निकलते हैं और ऑडियंस इसको देखने के लिए क्रेजी होती है इन थ्री डी लैंग्वेज, then आप नंबर्स में शॉक्ड होंगे। बॉक्स ऑफिस कलेक्शन ऐसे आएगी ना कि आप बोलेंगे कि ये हो क्या रहा है, क्योंकि थ्री डी में बहुत अच्छा क्रेज है। अभी तक हिंदी थ्री डी में ही सबसे ज्यादा Advance Booking हो रही है। खैर उसके बाद हिंदी आईमैक्स की अगर मैं बात करूं, ऑलमोस्ट 40 लाख रुपए हिंदी आईमैक्स थ्री डी भी है, 40 लाख रुपए की Advance Booking, 6900 टिकट से सोल्ड आउट, 541 रुपए की एवरेज टिकट प्राइस, 117 shows. Hindi 4DX 3D almost 11.60 lakh advance booking, 2000 ticket से सोल्ड आउट, 600 रुपए की एवरेज टिकट प्राइस, 123 शोज। अब अगर इसको मैं टोटल करता हूं तो ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी रात के 9 बजे तक, अब जब आप वीडियो देख रहे होंगे तो नौ साढ़े साढ़े नौ तक तो बजे रहे होंगे, तो भाई अभी तक 9 बजे तक मेरे पास जो नंबर है वो है 4.60 करोड़ रुपए। 4.60 करोड़ रुपए की भाई साहब Advance Booking हो चुकी है। 1,45,000 टिकट सोल्ड आउट, दस हजार तीन सौ तीस, दस हजार तीन सौ तीस शोज हो चुके हैं। अब भाई साहब क्या हो रहा है यार, यानी कि देखो 1.5 लाख टिकट्स भी सोल्ड आउट नहीं हुआ, 1.5 लाख भी। इवन के मैं तो सोच रहा था कि 5-6 लाख टिकट्स तो नॉर्मली सोल्ड आउट होंगे, बट क्या कर सकते हैं। अब डे वन में कितनी ओपनिंग है वो देखने से पहले जरा शोज की डिटेल देखते हैं कि शोज में फिलिंग फास्ट कितने हैं, फुल कितने हैं। मैं जस्ट आपको स्टेट वाइज बताऊंगा, रीजन में नहीं लेकर चलूंगा कि हिंदी टू डी में कितने हैं, हिंदी थ्री डी में कितने हैं। रीजन वाइज आंध्र प्रदेश 180 शोज है, 4 फिलिंग फास्ट 2 फुल। एक बात नोट करिएगा, शोज इतने ज्यादा हैं, फिलिंग फास्ट कम है और फुल तो उससे भी कम है। कैसे? आसाम 141 शोज, 7 फिलिंग फास्ट है, एक फुल है, क्या करते हो? बिहार 135 शोज, एक फिलिंग फास्ट, 3 फुल जस्ट। छत्तीसगढ़ 271 शोज, 15 फुल है भाई, चलो गुड है। गोवा में 67 शोज, एक फिलिंग फास्ट, एक फुल। गुजरात में 1400 शोज है, 1400 शोज है, 12 फिलिंग फास्ट, 6 फुल। 1400 शोज कोई थोड़े होते हैं, बहुत सी भाई साहब बॉलीवुड की मूवीज इतने शोज में रिलीज होती हैं, लेकिन यहां पर भाई साहब जस्ट गुजरात में इतने शोज हैं जिसमें 12 फिलिंग फास्ट हैं और 6 फुल हैं। क्या हो रहा है? हरियाणा में 176 शोज, 4 फिलिंग फास्ट। हिमाचल प्रदेश में 58 शोज, झारखंड में 140 शोज, 5 फिलिंग फास्ट। कर्नाटका में 640 शोज, 36 फिलिंग फास्ट और 25 फुल। कुछ बड़ा नंबर है। हाँ, जितने शोज है 640 उसके अकॉर्डिंग तो नहीं है, लेकिन फिर भी बड़े नंबर है 36। मेरे ख्याल में सबसे ज्यादा जो फिलिंग फास्ट है वो कर्नाटका में है, 36 शोज और 25 25 फिलिंग फास्ट, 25 फुल है। देखते हैं कि क्या 25 से ज्यादा फुल आगे किसी स्टेट में है या नहीं। केरला में 195 शोज है, 7 फिलिंग फास्ट, 3 फुल। मध्य प्रदेश में 620 शोज, 7 फिलिंग फास्ट, 9 फुल। उसके बाद भाई महाराष्ट्र में 1740 शोज हैं, 33 फिलिंग फास्ट, 21 फुल। क्या करते हो? उसके बाद भाई साहब आ जाता है ओडिशा 281 शोज, 5 फिलिंग फास्ट और 3 फुल। पंजाब में 465 शोज, 8 फिलिंग फास्ट और 3 फुल। तमिलनाडु में 121 शोज, 12 फिलिंग फास्ट और 13 फुल। तेलंगाना में 402 शोज, 38 फिलिंग फास्ट और 14 फुल। त्रिपुरा में 30 शोज, 1 फुल। उत्तर प्रदेश में 876 शोज, 4 फिलिंग फास्ट, 9 फुल। उत्तराखंड में 163 शोज, 1 फिलिंग फास्ट। वेस्ट बंगाल में 638 शोज, 23 फिलिंग फास्ट, 15 फुल। दिल्ली में 1005 शोज, 32 फिलिंग फास्ट एंड 22 फुल। सबसे ज्यादा 25 फुल है जो मैंने आपको बताया। जम्मू एंड कश्मीर में कश्मीर में 50 शोज, 9 फिलिंग फास्ट, 9 फुल। यानी कि शोज तो बहुत ज्यादा है लेकिन बहुत कम फिलिंग फास्ट, बहुत कम फुल।
तो भाई साहब इसके बाद अगर मैं डे वन की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन प्रिडिक्शन देखूं तो देखिए अभी तक 4.60 करोड़ की Advance Booking है। अब देखो गाइज लास्ट डे है कल, अभी रात के ये जो 8 से 9 घंटे यानी कि सुबह जो मेरी वीडियो आएगी मैं कोशिश करूंगा कि 7 से 8 तक आपको बता बना दूं। अब ये जो रात के 7 से 8 घंटे होंगे या 8 से 9 जो भी बनते हैं, माय प्रिडिक्शन के इनमें अभी अगर 4.60 है तो सुबह तक 5.50, सुबह तक 5.5 करोड़ होनी चाहिए। मान लेते हैं सुबह तक 5.5 करोड़ हो जाती है, उसके बाद कल पूरा दिन है तो कल लास्ट डे है, अगर मान लेते हैं बहुत ज्यादा भी जंप आया तो 3 करोड़ का आ जाएगा, तो ये हो जाएगा 8 करोड़। यानी कि Fighter जिस स्पीड के साथ चल रही है अगर इससे थोड़ी सी स्पीड और पकड़ती है तो ये 8 करोड़ की नेट कलेक्शन कर लेगी, यानी कि डबल डिजिट में Fighter की नेट कलेक्शन नहीं जाएगी। और मेरी नजर में ये भाई साहब जो Advance Booking है ये फ्लॉप जाएगी। रीजन, इतनी बड़ी फिल्म Hrithik Roshan भाई साहब जॉनरा भी पैट्रियोटिक <laughs> सॉरी, उसके बाद भी रिस्पॉन्स नहीं है, क्या हो रहा है। हाँ मान लेते हैं कि कल किसी वजह से बहुत बड़ा जंप आता है तो 10 करोड़ तक Advance Booking चली जाएगी और मैं चाहता हूं कि डबल डिजिट में आए। अब मान लेते हैं हमारे अकॉर्डिंगली 8 करोड़ की अगर Advance Booking होती है तो ओपनिंग में 30 करोड़ तक भाई साहब अगर ये चली जाती है तो मैं कहता हूं मेरेकल हो जाएगा, कमाल हो जाएगा 30 करोड़ की ओपनिंग। और देखो भाई रिव्यूज तो बड़ी फिल्म है, जल्दी आ जाएंगे, सुबह शोज होंगे, 9-10 तक रिव्यूज आ जाएंगे। अगर रिव्यूज नेगेटिव आते हैं उसके बाद जो होगा ना वो आप लोग सोच भी नहीं सकते, लेकिन अगर पॉजिटिव आते हैं तो फिर मुझे लगता है कि 30 करोड़ की ओपनिंग होगी और इससे ज्यादा ही होगी। भाई 30 करोड़ की अगर ओपनिंग होती है तो 40 करोड़ वर्ल्ड वाइड ग्रोस, अगर 15 करोड़ भी ओवरसीज से आता है तो वही जो मैंने 60 करोड़ बताया, यानी कि 50 से 60 करोड़ रुपए पे हमें 50 से 60 करोड़ का पहला पोस्टर देखने को मिलेगा। बाकी आपका इस बारे में क्या कहना है नीचे जरूर बताइएगा और आप Fighter को डे वन में देखने जा रहे हैं या नहीं वो भी बताइएगा। अभी तक के लिए इतना ही, होप सो आपको वीडियो पसंद आएगा, तो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और अगली आने वाली वीडियो तक अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching.